नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका abhishek tutorial पे स्वागत करता हूं। आज आई है बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज, पूरी खबर बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। चैनल पे पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे बात करें इंटर की कॉपी जांच के लिए बहुत बड़ी खबर आई है। जैसा कि आप लोग को पता है कि ऑब्जेक्टिव का आंसर की जारी हुआ और उसमें सुधार की आखिरी तिथि जो है वो रखी गई है 16 मार्च, यानी 16 मार्च तक आप उसमें ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर एक और बड़ी खबर ये आ गई है कि आपकी कॉपी जांच जो है वो समाप्त हो गई है। जी हाँ, कॉपी जांच पूरी तरह से समाप्त हो चुकी है। पूरे ज़िले में कॉपी जांच चल रही थी बिहार में, पूरे बिहार में, और कॉपी जांच अभी की ब्रेकिंग न्यूज़ है कि कॉपी जांच समाप्त कर ली गई है। सबसे पहले यहाँ पे ब्रेकिंग न्यूज़ आपको abhishek tutorial पे मिल रहा है। वीडियो को जल्दी से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। यहाँ पे बता दें पूरे विस्तार में यहाँ पे बात करें तो इंटर कॉपी की जांच जो है वो पूरी तरह से समाप्त हो चुकी है और यहाँ पे रिजल्ट की तारीख भी घोषित कर दी गई है। सबको जानेंगे इसी वीडियो में, तो वीडियो को पूरा जरूर देखें। इंटर कॉपी जांच की कॉपी समाप्त कर कर मुख्यालय तक पहुँचनाई जा रही है, यानी सभी जिलों की कॉपियाँ अब पैकिंग की जा रही है और बिहार बोर्ड की ऑफिस यहाँ पे पहुँच रही है। आपको बता दें कि जब कॉपी जांच हो रही थी उसी समय कंप्यूटर पे मूल्यांकन किया जा रहा था, इसी कारण आप लोग का आंसर की भी जारी किया गया, जिसमें सुधार की आखिरी तिथि रखी गई है 16 मार्च। अगर आपको ऑब्जेक्टिव में किसी तरह की सुधार करनी है तो इस पर abhishek tutorial पे वीडियो दिया गया है, कल सुबह वाली वीडियो आप जाकर देख सकते हैं, उसमें पूरा प्रोसेस बताया गया है। साथ ही साथ आपको ये भी बता दें, इस बार इंटर का रिजल्ट में ग्रामीण छात्रों ने मारी है बाजी, यानी सबसे ज़्यादा संख्या अगर किसी छात्र के दिख रही है तो ग्रामीण छात्र जो हैं वो टॉपर लिस्ट में भरमार हैं, यानी सभी टॉपर लिस्ट में सिर्फ और सिर्फ ग्रामीण छात्र ही यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। पिछले साल भी ग्रामीण छात्र की ही भरमार थी, इस बार भी ग्रामीण छात्रों ने मारी है बाजी। शहरी छात्र इस बार फिर फिसड्डी देखते हुए नजर आ रहे हैं। कारण जो भी हो, लेकिन ग्रामीण छात्रों ने इस बार दिखा दिया है कि चाहे वो कोरोना हो या किसी भी दौर हो, वो हर दौर से लड़ने में सक्षम है और हर दौर से लड़कर खुद को आगे निकाल रहे हैं। ग्रामीण छात्र टॉपर 10 में बिल्कुल शामिल हो गए हैं, जिनमें गर्ल्स और बॉयज़ दोनों शामिल हैं। हालांकि टॉप 1 में कौन है अभी इसका फैसला होना बाकी है, क्योंकि जब तक इंटरव्यू नहीं होगा उसकी लिस्ट जो है वो जारी नहीं की जाएगी। इंटरव्यू के टाइम में भी टॉप 1 टॉप 2 में रैंकिंग में चेंज कर दी जाती है। तो पूरी खबर ध्यान से देखें कि बड़ी खबर यह है कि आप लोग की कॉपी जांच पूरी हो चुकी है, रिजल्ट की तारीख घोषित हो चुकी है। तो जानते हैं रिजल्ट अगर आप 2022 के लिए नीट के लिए प्लान करना चाहते हैं तो अनअकैडमी लेकर आ गया है अर्ली इंस्टीट्यूट बैच, जो कि शुरू होने जा रहा है 15 मार्च 2021 को। तो आज ही जुड़ें और अपने हौसलों को और भी बुलंद करें अर्ली इंस्टीट्यूट बैच से जुड़कर। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सारे आप वन मंथ का लेते हैं सब्सक्रिप्शन तो ओनली आपको सेवन थाउजेंड पे करना होता है। अगर आप थ्री मंथ का लेते हैं तो आपको सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे करना होता है। सर आप दो सालों का सब्सक्रिप्शन लेते हैं और कोटा के टीचर से पढ़ना चाहते हैं तो ओनली आप फिफ्टी सिक्स थाउजेंड में कोटा के टीचर से दो सालों तक पढ़ सकते हैं और अपने सपने को, अपने ड्रीम को क्रैक कर सकते हैं। तो आज ही इनरोल कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो अनअकैडमी का लर्नर ऐप इंस्टॉल करें, आज के डाउट पे क्लिक करें, जिस क्वेश्चन में डाउट है उसकी फ़ोटो खोजें, क्रॉप करें और उसे अपलोड कर दें। कुछ ही देर में आपके सामने वीडियो सोल्यूशन आ जाएगा। अनअकैडमी अब फ्री टेस्ट शेड्यूल भी लेकर आ गया है, जहां आप किसी भी टीचर का टेस्ट शेड्यूल फ्री में लगा सकते हैं, जो कि आपके संडे, मंडे, ट्यूसडे किसी भी दिन आप किसी भी समय कर सकते हैं। हमेशा की तरह इस संडे भी अनअकैडमी देने जा रही है hundred percent scholarship on plus subscription. तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, Referral Code में abhishek tutorial डालें और आज ही एनरोल हो जाए Unacademy Combat को, जो कि होने जा रहा है इस संडे को। रिजल्ट आखिर किस दिन आएगा इसका भी फैसला यहाँ पे हो गया है। ब्रेकिंग न्यूज आ रही है कि रिजल्ट की फाइनल तिथि जो है वो जारी हो गई है। तो इंटर वाले बिल्कुल ध्यान सुनेंगे, उनका रिजल्ट जो है वो तैयार हो चुका है, किसी वक्त जारी हो सकता है। और यहाँ पे फाइनल तिथि भी जारी कर दी गई है, जिसमें यह भी बता दिया गया है इस बार इंटर के रिजल्ट में जो पासिंग परसेंटेज है वो हर साल की तुलना में सबसे ज़्यादा है। जैसा कि कुछ दिन पहले कल शाम का भी एक अपडेट आया था जिसमें नीतीश जी ने साफ-साफ कहा था कि इस बार कोई भी छात्र जो है वो फेल नहीं होने जा रहा है, यानी सभी छात्र इस बार पास करेंगे। तो फेल होने का टेंशन यहाँ पे ख़त्म हो गया है। लेकिन पेंडिंग वाली जो कॉपियाँ हैं वो फेल करेंगे या पास करेंगे इसका तो वक्त आने पे ही पता चलेगा कि पेंडिंग कॉपियों का आखिर क्या हुआ, कैसे उनको मार्क्स देकर पास किया जा रहा है या फेल किया जा रहा है। हालांकि राहत की बात यह है कि इंटर की कॉपी जांच पूरी हो गई है और सभी कॉपियां जो है वो मुख्यालय तक पहुंचना जारी हो गया है, यानी जहां जहां कॉपी जांच पूरी हो चुकी है वहां से कॉपियां जो है बिहार बोर्ड ऑफिस पहुंचाई जा रही है। जैसे ही सारी कॉपियां बिहार बोर्ड ऑफिस पहुंच जाती है, आपके लिए बड़ी खुशखबरी ये हो जाएगी कि आप लोग का टॉपर का इंटरव्यू शुरू हो जाएगा। तो आप लोग बिल्कुल तैयारी में रहें, आप लोगों को कभी भी इंटरव्यू के लिए कॉल आ सकता है। टॉपर की इंटरव्यू यानी कि टॉप टेन में आप शामिल हैं या किसी डिस्ट्रिक्ट में टॉप करने जा रहे हैं तो भी आपका इंटरव्यू इस बार होगा ही होगा। ये हंड्रेड परसेंट है कि टॉपर का इंटरव्यू होगा। ये भी बात कर लें, इस बार छात्रों के साथ साथ छात्राओं ने भी काफ़ी अच्छे मार्क्स दिखाए हैं।
शहरी छात्राओं ने, यानी शहरी छात्र में सिर्फ गर्ल्स ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, जबकि ग्रामीण छात्रों में बॉयज़ ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है। ग्रामीण छात्र में बॉयज़ अच्छा परफॉर्मेंस करते दिख रहे हैं और शहरी छात्र में गर्ल्स अच्छा परफॉर्मेंस की है, यानी ग्रामीण और शहरी में बॉयज़ एंड गर्ल्स कॉम्बिनेशन हो गया है। अब ये देखना ये होगा क्या शहरी छात्र फिसड्डी दिखते नजर आ रहे हैं या ग्रामीण छात्रों ने मार ली है बाजी। यहाँ पे देखिए कि इंटर का जो रिजल्ट होगा वो फाइनल तिथि यहाँ पे जारी, तो पूरी खबर आप लोग देखेंगे। यहाँ पे बता दें कि आप लोगों को 16 मार्च तक जो ऑब्जेक्टिव का आंसर की आप लोग को सबमिट करना है वो काम पूरा कर दें, नहीं तो उसके बाद जो है आपको कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा। बहुत लोग बोल रहे हैं कि उसका सुधार कब तक जारी किया जाएगा, तो उसको कोई भी जारी नहीं किया जाएगा, फिर से आपका आंसर की जारी नहीं किया जाएगा, आपका जो है डायरेक्ट रिजल्ट आएगा। जो आंसर की मिलान नहीं कर रहे हैं वो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, बाद में रिजल्ट पेंडिंग होगा तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। इसीलिए आंसर की ज़रूर से ज़रूर मिला लें, ये मौका दिया गया है, नहीं तो बार बार फिर ऑफिस का चक्कर काटना पड़ेगा और आप बार बार प्रॉब्लम में फंस जाओगे, फिर उसके बाद कोई सुनवाई नहीं होगी, एक साल आपका बर्बाद हो जाएगा। अब यहाँ पे बता दें कि आपकी रिजल्ट की तारीख जो है वो कब जारी होने जा रही है। तो रिजल्ट की तारीख पे हो गया है फैसला। रिजल्ट जो है वो आपका 26 मार्च 26 मार्च को आपकी जारी होने जा रही है। अगर सब कुछ अच्छा रहा तो 26 मार्च से पहले भी रिजल्ट जारी कर दी जाएगी, लेकिन हालांकि यहाँ पे जो डेडलाइन दी गई है वो 26 मार्च को दोपहर के 2 बजे आप लोग का रिजल्ट जो है वो जारी होने जा रहा है इंटर का। मैट्रिक का रिजल्ट में अभी टाइम लग सकता है। तो पूरी खबर आप लोग सुन लिए हैं, वीडियो को कर दीजिए शेयर। चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कीजिए ताकि बिहार बोर्ड की हर अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंचती रहे और आप निकलें सबसे अव्वल। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।